Hello friends, welcome back in my YouTube channel. आज हम टेंसेस की सीरीज़ शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम बारह ही tenses पढ़ेंगे ग्रामेटिकली हिसाब से। एज अ सिंपल हम पढ़ेंगे, कॉन्सेप्टली पढ़ेंगे, जैसे सबको समझ आ जाए। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि दूसरी वीडियो मेरे आपके पास पहुंच सके। आज हम पढ़ेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में। हम इसको प्रेजेंट सिंपल tense भी बोल सकते हैं। इसकी जनरली हम डेफिनेशन देखें तो ये वो ज़मान हाल होता है जो हमें अपने मौजूदा टाइम के बारे में बताता है, जो हम जिस टाइम में चल रहे हैं अभी उसके बारे में हमें बताता है। मतलब इसकी डेफिनेशन यही है, जो हमें मौजूदा हाल मतलब जिस टाइम में हम चल रहे हैं उसके बारे में बताए तो हम उसे प्रेजेंट इंडेफिनिट tense बोलते हैं, या सिंपल tense भी बोल सकते हैं। तो इसको इसकी की पॉइंट्स क्या होती हैं कि की पॉइंट्स जो मैंने यहाँ पे तीन लिखी हैं ये याद रखनी है। सबसे पहले कि इसमें जो वर्ब होता है उसकी फर्स्ट फॉर्म लगती है, ना कि सेकंड फॉर्म लगती है, ना कि इंक फॉर्म लगती है, फोर्थ फॉर्म, ना थर्ड फॉर्म लगती है। इसमें सिंपली फर्स्ट फॉर्म हम वर्ब की लगाते हैं। दूसरी की पॉइंट्स ये है कि इसमें जो सिंगुलर फॉर्म्स होते हैं जिसमें ही, she, it या कोई सिंगल नेम आ जाता है किसी जगह का या किसी पर्सन का, तो उसके साथ हमें एस या ई एस का इजाफा करना है। ये याद रखना है, ये मेन पॉइंट है कि जब भी सिंगुलर फॉर्म प्लूरल के साथ नहीं लगानी। प्लूरल में क्या क्या आ जाता है, आई आ जाती है, वी, दे, यू, इसमें हमें एस या ई एस नहीं लगानी है। अगर सिंगुलर फॉर्म आ जाता है इसमें ही, she, it या किसी जगह का या किसी पर्सन का नेम, तो उसके साथ हमें एस या ई एस का इजाफा करना है। दूस-, तीसरी बात क्या है कि इसमें डू और डज हम क्वेश्चनिंग में यूज़ कर सकते हैं। इसमें डू और डज हेल्पिंग वर्ब हैं किसके, प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के। ये याद रखने तीन पॉइंट। अब इसको हम उर्दू में या हिंदी में कैसे पहचानें tense को कि ये जो tense है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense का है। तो पहचाने की पहली मैं आपको बता दूं कि पॉइंट्स के जिस सेंटेंस में या किस जिस जुमले में लास्ट में ता है, ती है, ते हैं, मतलब हैं या हूँ का आवाज़ आएगा, मतलब वो हमें या तो हम सेंटेंस को पढ़ के देखेंगे कि ये कौन सा ज़मान की बात कर रहा है। मगर जैसे मैं स्कूल जा रहा, जाता हूँ, ये क्लब जाता है, ये मतलब मार्केट जाता है, तो मतलब जहाँ पे है की आवाज़ आए जो हमें बताए कि ये अभी हो रहा है, तो ये इसकी पहचाने की बहुत पॉइंट है। अभी मैंने इसकी स्ट्रक्चर दी है, स्ट्रक्चर में आपको वेरी क्लोज समझ आएगा पूरा सेंटेंस। सबसे पहले मैंने ये सिंपल, सिंपल जो हमारा tense बनाते हैं उसमें जो पॉजिटिव tense होता है हमारा, उसकी स्ट्रक्चर क्या है। सबसे पहले हमें सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लिखनी है और उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट लिखना है लास्ट में। तो ये स्ट्रक्चर याद रखनी है सिंपल टेन मतलब सेंटेंस के लिए। पहले हमें सब्जेक्ट, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब जो मैंने पहले आपको बताया कि इसमें लगती फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, उसके बाद हमें ऑब्जेक्ट लगाना है। ये सिंपल tense की मतलब सिंपल सेंटेंस की स्ट्रक्चर है। एग्जाम्पल कैसे है कि He goes to club वो क्लब जाता है मतलब देखें यहाँ पे भी पीछे है आ रहा है मतलब वो जाता है मतलब ये अपने अभी टाइम के बारे में बता रहा है कि वो क्लब जाता है। अभी ही हमारा क्या है, ये सब्जेक्ट है, ये याद रखना, ही हमारा सब्जेक्ट है। इधर आई आ जा, आ सकता है, वी आ सकता है, जो भी हम सेंटेंस ले सकते हैं, यू आ सकता है, वी आ सकता है, दे आ सकता है, कोई भी आ सकता है। ये क्या है, सब्जेक्ट को रेफर करता है। और first form of verb goes, अभी ये हम आप पूछेंगे कि यहाँ पे गोज़ क्यों आया है, गो आ सकता है क्योंकि आपने बताया कि यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगी। तो गोज़ इसलिए आया है कि जब मैंने की पॉइंट्स में आपको बताया कि जब भी सिंगुलर फॉर्म आएगा, ही she it या किसी नेम या किसी जगह का नेम, तो वहाँ पे हमें एस और ई एस इजाफे में देनी है। तो ही हमारा सिंगुलर वर्ब है, सिंगुलर वर्ब है तो इसके साथ सिंगुलर मतलब फॉर्म है इसकी ही, तो इसके साथ हमें ई एस का इजाफा रखना है। अगर आई यहाँ होता प्लूरल तो हम डायरेक्ट गो ही रखते, वहाँ फिर हम गोज नहीं रख लिखते। यहाँ पे सिंगुलर है ही, ही के साथ हमें ई एस लगानी है, तो इसलिए हमने यहाँ पे गोज लिखा, ही गोज टू क्लब, वो क्लब जाता है। ये हो गई simple structure of sentence definite tense की, ये सिंपल स्ट्रक्चर है। अभी नेगेटिव स्ट्रक्चर हम कैसे बनाएंगे इसकी, नेगेटिव स्ट्रक्चर में हमें ये सीरीज़ रखनी है, मतलब ये आपको स्ट्रक्चर ज़रूर याद रखनी है फिर ताकि आपको टेंस समझ में आएगा। नेगेटिव स्ट्रक्चर में हमें क्या करना है, सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट के बाद हमें डू या डज देनी है, जो हमने हेल्पिंग वर्ब आपको बताए, डू या डज, उसके बाद नॉट देनी है, नॉट दे के फिर हमें फर्स्ट फॉर्म लिखना है, फर्स्ट फॉर्म के बाद हमें फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट लिखना है। ये नेगेटिव सेंटेंस की स्ट्रक्चर है, subject plus helping verb do या डज जो भी आएगा, उसके बाद नॉट, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। अभी एग्जांपल में हम देखें तो कैसे लिखा है हमने, ही आ गया हमारा सब्जेक्ट, उसके बाद ही सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ डज लगेगा, प्लूरल के साथ डू लगेगा, ये याद रखना है। मतलब आई वी यू दे के साथ हम डू लगाएंगे और ही she it या किसी सिंगुलर नेम या किसी प्लेस का नेम के साथ हमें डज लगाना है। मतलब सिंगल चीज़ों के लिए डज, प्लूरल चीज़ों के लिए डू लगाना है, ये याद रखना है, ये भी मेन पॉइंट है। तो नेगेटिव टेंस का एग्जाम्पल स्ट्रक्चर का कैसे एग्जाम्पल हम लेंगे कि he does not go to club, मतलब ही सब्जेक्ट हो गया, फिर हमने हेल्पिंग वर्ब रखा डज, उसके बाद हमने नॉट लिखा, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म गो गो ही होगी। जब भी नेगेटिव टेंस डज वगैरह या कोई और चीज़ ही के बाद आएगी तो फिर हम गोज़ नहीं रखेंगे, फिर हम जो फर्स्ट फॉर्म है वही लगाएंगे। He does not go to club, वो क्लब नहीं जाता है, मतलब वो क्लब नहीं जाता है, इसकी मीनिंग ये हो गई। अभी हमें क्वेश्चनिंग tenses क्वेश्चनिंग जो सेंटेंस आते हैं उसकी स्ट्रक्चर हमें कैसे बनानी है। तो जो हमारा क्वेश्चनिंग सेंटेंस होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में तो उसकी स्ट्रक्चर कुछ ये है कि पहले हमें डू या डज लगाना है। पहले, सबसे पहले मतलब पहले हम इन दोनों में सब्जेक्ट लगा रहे थे, अब हमें डू या डज लगाना है। उसके बाद सब्जेक्ट लगाना है, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगानी है, उसके बाद ऑब्जेक्ट लगाना है। ये याद रखना है, ये स्ट्रक्चर याद रखनी है। तो ही के साथ कौन सा लगेगा हेल्पिंग वर्ब? डज ही लगेगा। तो पहले हमें डज लगाना है, डज, उसके बाद सब्जेक्ट ही आ गया, first form of verb go आ गई, टू क्लब आ गया। क्या ये क्लब जाता है? तो हम पूछ सकते हैं does he go to club, क्या ये क्लब जाता है। और आखिर में हमें क्वेश्चन मार्क ज़रूर देनी है, क्योंकि ये रेफर करती है कि ये जो सेंटेंस है वो क्वेश्चन वाला टेंस है, ना कि नेगेटिव या पॉजिटिव। तो ये थी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की सिंपली मैंने आपको बताया। इंशाल्लाह आपको समझ आया आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस के साथ आएंगे। Thank you so much.